जी हाँ, आपने एकदम सही देखा, पांच मिनट की English Class हर दिन कुछ दिन तक, फिर इंग्लिश सब कुछ आ जाता है। मजाक है क्या? जी नहीं, एकदम सच आप देख रहे हैं। आज हम पढ़ेंगे Transitive और Intransitive verb में। सबसे पहले कुछ बातों को जान लेते हैं कि ना कोई कागज चाहिए, ना कोई कलम चाहिए, ना कोई किताब चाहिए, केवल आपकी मोबाइल होनी चाहिए, कहीं भी कभी भी, और साथ में रिवीजन की भी झंझट नहीं, सब कुछ साथ में है। तो चलिए शुरू करते हैं। राम ड्रिंक्स मिल्क, राम दूध पीता है। क्या करता है राम? तो राम सब्जेक्ट है, राम दूध पीता है, करता है, काम कर रहा है, क्या कर रहा है? दूध पी रहा है। क्या पी रहा है? वर्ब, पी रहा है। क्या कर रहा है? पी रहा है, तो वर्ब हुआ। क्या पी रहा है? दूध पी रहा है, तो दूध क्या हुआ? ऑब्जेक्ट। करने वाला सब्जेक्ट, जो क्रिया है वो वर्ब, और जिस पर क्रिया का असर हो रहा है, मतलब ये पीने का असर क्या हो रहा है? दूध उसके राम के शरीर के अंदर जा रहा है, तो ये क्या हुआ? ऑब्जेक्ट। चलिए हम समझ गए इस बात को, ठीक है ना। किसी भी आ, वाक्य में कर्ता होता है, क्रिया होता है और कर्म भी हो सकता है, ऑब्जेक्ट भी हो सकता है। अब जरा हम इसे देखें। Ram is playing football. Ram क्या है? सब्जेक्ट है। प्लेइंग क्या है? वर्ब है। फुटबॉल क्या है? ऑब्जेक्ट है। तो कहने का मतलब क्या है? ये Transitive verb है जिसमें तीन जन साथ में रहते हैं, सब्जेक्ट रहते हैं, वर्ब रहते हैं, ऑब्जेक्ट रहते हैं। उसे क्या बोला जाता है? Transitive verb. और देखिए यहाँ पे एक दूसरा एक वक, आ, हम वाक्य को लिख रहे हैं, वो क्या लिख रहे हैं? राम इज लाफिंग, राम हंस रहा है। अब देखो राम हंस रहा है, ये भी तो पूरा वाक्य है, लेकिन देखो राम यहाँ पे सब्जेक्ट है और लाफिंग जो है वर्ब है, ऑब्जेक्ट यहाँ है ही नहीं। तो जिसमें ऑब्जेक्ट नहीं होता है जिस वाक्य में, उसे Intransitive verb कहते हैं। इन का मतलब नहीं होना, Transitive verb जिसमें ऑब्जेक्ट है, Intransitive verb जिसमें ऑब्जेक्ट नहीं है। चलिए अब Transitive verb को हम हिंदी में सकर्मक क्रिया बोलते हैं। हमने क्या जाना था? इसमें सब्जेक्ट होगा, वर्ब होगा और ऑब्जेक्ट होगा, है ना। हमने ये तीन चीज होना जरूरी है। जैसे मैंने बोला था, Ram has donated me 500 rupees. अब देखो यहाँ पे राम किसने दिया, डोनेट किया, चंदा दिया है। किसने दिया है? राम ने दिया है। क्या किया है? चंदा दिया है। तो राम सब्जेक्ट हुआ, डोनेटेड वर्ब हुआ, कितना दिया, क्या दिया, सॉरी क्या दिया, 500 रुपए का नोट दिया, ठीक है ना। What, what मतलब डायरेक्ट ऑब्जेक्ट। जब हम सवाल पूछते हैं इस वाक्य से, क्या दिया, 500 रुपए का नोट दिया, व्हाट क्या दिया, और दूसरा होम किसे दिया, मुझे दिया। तो मुझे जब होता है, होम जब पूछते हैं indirect. Ram has donated me 500 rupees, rupees 500, तो इसमें क्या दिया, व्हाट, 500 रुपए दिए, तो 500 रुपया क्या हुआ, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट। होम किसको दिया, मुझे दिया, तो मी हुआ इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट। मतलब एक Transitive वर्ब हम देख रहे हैं, एक Transitive सेंटेंस को देख रहे हैं जिसमें दो ऑब्जेक्ट होता है, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट और इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट। ये हो सकता है कहीं ये केवल एक ही ऑब्जेक्ट होता है, दो ऑब्जेक्ट के केस में हम इस चीज को देख रहे हैं। चलिए अब हम Intransitive वर्ब, इसमें ऑब्जेक्ट तो होगा ही नहीं, सब्जेक्ट होगा और वर्ब होगा। जैसे मोनिका इज डांसिंग, मोनिका क्या है, सब्जेक्ट है, डांसिंग क्या है, वर्ब है, ऑब्जेक्ट इसमें नहीं है, इसलिए ये Intransitive वर्ब है। दूसरा लेते हैं, रामू इज स्लीपिंग, रामू क्या है, सब्जेक्ट है, स्लीपिंग क्या है, वर्ब है, सो रहा है, रामू सो रहा है, तो इसमें ऑब्जेक्ट है ही नहीं, तो ये Intransitive वर्ब हुआ। तो फिर से हम एक बार याद कर लेते हैं Transitive वर्ब क्या था। Transitive वर्ब में सब्जेक्ट, वर्ब और ऑब्जेक्ट होता है। जैसे Ram has donated me 500 rupees, तो राम सब्जेक्ट है, डोनेटेड वर्ब है, यहां पर दो ऑब्जेक्ट है। क्या दिया, 500 रुपए का नोट दिया, तो ये डायरेक्ट ऑब्जेक्ट हुआ। किसको दिया, मुझे दिया, तो ये इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट हो गया। अब देखिए हमारा जो क्लास है उसमें अब हमें Transitive वर्ब 33 सीखना है, हमें Intransitive वर्ब 30 ऐसे एग्जाम्पल सीखना है जो बराबर काम में आते हैं, और Transitive Intransitive दोनों में फंक्शन करता है, ऐसे 20 हमें वर्ब को सीखना है, कंप्लीट लर्निंग करना है और टेस्ट दे के लर्निंग करना है, जेब में मोबाइल रख के करना है। कभी भी हम टेस्ट दे सकते हैं, कहीं भी देख सकते हैं, ऑटोमेटिक रिवीजन होता है। ये सारा कुछ जो होता है इसके लिए यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। और मैं आपको केवल इतना ही बोलना चाहूंगा कि देखिए इसे दूसरों को भी दीजिए, बहुत लोग को जरूरत है, उन्हें ठीक से ग्रामर नहीं आता है, 5 मिनट में कहीं भी किसी भी हालत में सीखा जा सकता है, बस आपकी मदद की जरूरत है, उन्हें जरूर फैलाएं। तो फिर कल मिलेंगे। Okay then, bye bye, thank you.